नवनिर्मित Ramayana Darshanam तथा भारत माता सदनम का उद्घाटन करने वाले हैं।
और ये सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं kanyakumari से, जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सात लोक कल्याण मार्ग से आज रामायण भारत दर्शन एग्जीबिशन और भारत माता सदनम का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उद्घाटन करेंगे।
दक्षिण को उत्तर से जोड़ने की तप से पवित्र हुआ है। यही swami vivekananda जी का तीन दिवसीय भारत पुनरुत्थान ध्यान हुआ है। यही माननीय एकनाथ जी ने पूरे भारत को संगठित कर-, करते हुए विवेकानंद शिला स्मारक और Vivekananda Kendra के द्वारा स्वामी जी का संदेश राष्ट्र के कोने-कोने तक पहुंचाने की साधना की। यहाँ श्री मुरारी बापूजी द्वारा रामकथा सात जनवरी से चल रही है। इसमें उपस्थित श्री मुरारी बापूजी देश के कोने-कोने से और अन्य राष्ट्रों से आए भक्तगण, Vivekananda Kendra के अधिकारी, कार्यकर्ता, शुभचिंतक तथा दानदाता आदि बहुत अधिक मात्रा में आपका प्रेरणादायी उद्घाटन भाषण सुनने के लिए उत्सुक हैं। आपको उद्बोधन के लिए आमंत्रित करने पूर्व ही हम आपको हृदय से ध-, धन्यवाद देते हैं कि आपने इस कार्य के लिए आपका अमूल्य समय दिया। हम आपसे अनुरोध करते हैं कि आप जरूर जल्द ही kanyakumari आके इस Ramayana Darshanam तथा भारत माता सदनम का दर्शन कीजिए। अब हम आपको रामायण दर्शन तथा भारत माता सदनम के उद्घाटन समारोह के अवसर एकत्र हुए सभी बंधु भगिनियों को उद्बोधित करने की प्रार्थना करते हुए प्रणाम करती हूँ।
வணக்கம். அன்புள்ள தமிழ் மக்களே, உங்கள் அனைவருக்கும் என் வணக்கம். அனைவருக்கும் இனிய பொங்கல் வாழ்த்துக்கள். தமிழ்நாடும் கன்னியாகுமரியும் சுவாமி விவேகானந்தருக்கு மிகவும் பிடித்த புண்ணிய பூமி. बापू जय Shri Ram. President of the Vivekananda Kendra Shri Parameswaran ji, Swami ji of the Vivekananda Ashram Chaitanyanand ji, my minister colleague Pon Radhakrishnan ji, Vice President of the Vivekananda Kendra, Balakrishnan ji, Nivedita ji, General Secretary Vivekananda Kendra Bhanudas ji, and my dear friends, I have, I would have loved to be in midst, but thanks to the power of technology, we are connected on this occasion. And in any case, I am no guest, but I am a part of this family. I am one of your own. 12 January, this is no ordinary day. This is a day etched in history as a day when India was blessed with one of the greatest thinkers, a guiding light and a stalwart who took India's message to the entire world. I offer my tributes to the revered Swami Vivekananda. He was a giant whose powerful thoughts continue to shape several minds. आज विवेकानंदपुरम में Ramayana Darshanam, भारत माता सदनम, इसका लोकार्पण हो रहा है। हनुमान जी की 27 फीट ऊंची प्रतिमा भी, और वो भी एक ही पत्थर में से बनी हुई, स्थापित की जा रही है। आप लोगों ने इससे संबंधित जो वीडियो मुझे भेजा था वो मैंने देखा है, और इस वीडियो को देख करके मैं कह सकता हूं कि इसमें दिव्यता भी है, भव्यता भी है। आज ही Vivekananda Kendra के संस्थापक स्वर्गीय एकनाथ रानडे जी के पोर्ट्रेट का भी अनावरण हो रहा है। आप सभी को आज के इस आयोजन के लिए हृदय से बहुत बहुत बधाई देता हूं।
भाइयों और बहनों, आज आप लोग जिस स्थान पर है वह सामान्य स्थान नहीं है। ये भूमि इस राष्ट्र की तपोभूमि की तरह है। अगर हनुमान जी को अपना पर्पस ऑफ लाइफ मिला तो इसी धरती पर मिला। जब उन्हें जामवंत ने उनसे कहा था कि तुम्हारा तो जन्म ही भगवान श्री राम की कार्य के लिए हुआ है, इसी धरती पर मां पार्वती की kanyakumari का उसको पर्पस ऑफ लाइफ मिला। यही वो धरती है जहाँ महान समाज, समाज सुधारक संत तिरुवल्लुवर को 2000 वर्ष पूर्व ज्ञान का अमृत मिला। यही वो धरती है जहाँ swami vivekananda जी को भी जीवन का उद्देश्य प्राप्त हुआ। यहीं पर तप करने के बाद उन्हें जीवन का लक्ष्य और लक्ष्य प्राप्ति के लिए मार्गदर्शन मिला था। यही वो जगह है जहाँ एकनाथ रानडे जी को भी अपने जीवन का, जीवन की जो यात्रा थी उसमें एक नया मोड़ मिला, एक नया लक्ष्य प्रस्थापित हुआ। उन्होंने अपना पूरा बाकी जीवन वन लाइफ वन मिशन के रूप में इसी कार्य के लिए आहूत कर दिया। इस पवित्र भूमि को, इस तपोभूमि को मेरा शत शत वंदन है, मेरा नमन है। साल 2014 में जब हम एकनाथ जी के जन्म शताब्दी मना रहे थे, तब मैंने कहा था कि यह अवसर युवाओं के मन को जगाने का है। हमारा भारत युवा है, वो दिव्य भी बने और भव्य भी बने। आज दुनिया भारत से दिव्यता की अनुभूति की अपेक्षा कर रही है और भारत का हर गरीब, दलित, पीड़ित, शोषित, वंचित, ये भारत की भव्यता की अपेक्षा करता है। और विश्व के लिए दिव्यता तो देश के अंदर के लिए भव्यता, और इन दोनों का मेल करके ही राष्ट्र निर्माण की दिशा में हमें आगे बढ़ना है।
भाइयों बहनों, आज भारत दुनिया का सबसे यंग कंट्री है, युवा देश है। 80 करोड़ से ज्यादा जनसंख्या 35 वर्ष से कम एज की है। swami vivekananda अगर आज हमारे बीच नहीं है, साक्षात रूप में नहीं है, लेकिन उनके विचारों में इतनी पावर है, इतनी ताकत है, इतनी प्रेरणा है कि देश के यूथ को संगठित करके नेशन बिल्डिंग का रास्ता दिखा रही है। एकनाथ जी ने युवाओं की इस शक्ति को एकजुट करने के लिए Vivekananda Kendra और swami vivekananda रॉक मेमोरियल की स्थापना की थी। एकनाथ जी कहते थे कि हमें swami vivekananda अच्छे लगते हैं, सिर्फ इतने भर से कुछ नहीं होगा। देश के लिए swami vivekananda जी ने जो कल्पना की है उसे साकार करने के लिए वो सतत योगदान को भी इंपॉर्टेंट मानते थे, महत्वपूर्ण मानते थे। एकता जी ने जिस एक लक्ष्य के लिए पूरा जीवन लगा दिया था वो था swami vivekananda जी के जैसे युवकों का निर्माण। उन्होंने युवाओं में राष्ट्र निर्माण के वही आदर्श स्थापित करने का हमेशा प्रयास किया जो एथिक्स, जो वैल्यूज swami vivekananda जी के थे। मेरा ये बहुत बड़ा सौभाग्य रहा कि जीवन के अनेक वर्षों तक मुझे एकनाथ जी के एक निकट साथी के रूप में काम करने का अवसर मिला। इसी धरती पर कई बार आकर के उनके सानिध्य में जीवन को निखारने का मुझे अवसर मिलता था। एकनाथ जी के जन्मशती पर्व के दौरान ही तय हुआ था कि हमारे, हमारा कल्चर, हमारी संस्कृति और हमारे थॉट प्रोसेस पर रामायण के प्रभाव को दर्शाती एक प्रदर्शनी शुरू की जाए। आज Ramayana Darshanam भव्य रूप में हम सभी के सामने है और मुझे विश्वास है कि देश और दुनिया के जो यात्री रॉक मेमोरियल पर आते हैं, ये Ramayana Darshanam शायद उनको ज्यादा प्रेरित भी करेगा, प्रभावित भी करेगा। श्री राम भारत के रग रग में है, जन जन के मन मन में है। और इसलिए जब हम श्री राम के विषय में सोचते हैं तो श्री राम एक आदर्श पुत्र, आदर्श भाई, आदर्श पति, आदर्श मित्र, आदर्श राजा। अयोध्या भी एक आदर्श नगर था, तो राम राज्य एक आदर्श शासन व्यवस्था थी। इसलिए भगवान राम और उनके राज्य का आकर्षण समय समय पर देश की महान शख्सियतों को अपने तरीके से रामायण की व्याख्या करने के लिए प्रेरित करता रहता है। उन व्याख्याओं की झलक अब Ramayana Darshanam में भी मिलेगी। महाकवि कंबन ने कंब रामायण में कौशल राज्य को एक सुराज्य, एक सुशासित राज्य बताया है। उन्होंने तमिल में जो लिखा है, मैं उसका अंग्रेजी में अनुवाद अगर करूं तो उन्होंने लिखा था, None were generous in that land and none was needy. None seemed brave and none defied. Truth was unnoticed as there were no liars. No learning stood out as all were learned. Since no one in the city ever stopped learning, none was ignorant and none fully learned. Since all alike had all the wealth, none was poor and none was rich. ये कंबन द्वारा रामराज का प्रेजेंटेशन है। महात्मा गांधी भी इन्हीं विशेषताओं की वजह से राम राज्य की बात करते थे। निश्चित तौर पर एक ऐसा शासन था जहाँ व्यक्ति, पर्सन इंपॉर्टेंट नहीं, बल्कि प्रिंसिपल इंपॉर्टेंट हुआ करते थे।
गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी रामचरितमानस में राम राज्य का विस्तार से वर्णन किया है। राम राज्य यानी जहाँ कोई गरीब ना हो, दुखी ना हो, कोई किसी से घृणा न करता हो, जहाँ सभी स्वस्थ और सुशिक्षित हो, जहाँ प्रकृति और मनुष्य के बीच तालमेल हो। और गोस्वामी जी ने लिखा है, दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज नहीं काही व्यापा, सब नर करही परस्पर प्रीति, चल ही स्वधम निरत श्रुति नीति, अल्प मृत्यु नहीं कब न्यू पीरा, सब सुदर सब वीरो शरीरा, नहीं दरिद्र को दुखी न दीना, नहीं को अबुध न लक्षण हीना। राम रावण को हराकर बड़े नहीं बने, बल्कि राम तब राम बने जब उन्होंने उन लोगों को साथ लिया जो सर्वहारा थे, साधनहीन थे। उन्होंने उन लोगों को आत्मगौरव बहाल किया और उनमें विजय का विश्वास पैदा किया। भगवान राम के जीवन में उस भूमिका को स्वीकार नहीं किया जो, जो उनके वंश द्वारा जो परंपराएँ थी। कई कई के वरों में कई बातें हम लोग जानते हैं। वो जब अयोध्या से बाहर निकले थे तो एक नगर की सरहद से ही बाहर नहीं निकले, लेकिन पूरे विश्व को, पूरी मानवता को अपने आप में समाहित करते हुए आदर्श क्या होता है, मूल्य क्या होते हैं, मूल्यों के प्रति जीवन का समर, समर्पण क्या होता है, उसे उन्होंने जी करके दिखाया था। और इसलिए मैं समझता हूँ कि ये Ramayana Darshanam ये अपने आप में विवेकानंदपुरम में एक प्रासंगिक, और हम जानते हैं प्रगति के लिए समाज जितना सबल चाहिए, राज्य भी सुराज्य होना चाहिए। जब राम जी को देखते हैं तो व्यक्ति का विकास, व्यवस्था का विकास, ये बातें सहज रूप से नजर आती हैं।
भाइयों बहनों, एकनाथ जी भी हमेशा चाहते थे कि देश की स्पिरिचुअल पावर को जग, जगाकर देश की कर्मशक्ति या वर्किंग पावर को कंस्ट्रक्टिव कार्यों में लगाया जाए। आज जब Vivekananda Kendra में हनुमान जी की मूर्ति की स्थापना हो रही है तो उनके इस कथन की इंस्पिरेशन का भी पता चलता है। हनुमान जी यानी सेवा, हनुमान जी यानी समर्पण, निर्विकार समर्पण, भक्ति का वो रूप था जिसमें सेवा ही परम धर्म बन गया था। जब वो समुद्र को पार कर रहे थे तो मैनाक पर्वत उन्हें बीच में विश्राम देना चाहता था, लेकिन संकल्प सिद्धि से पहले हनुमान जी के लिए शिथिलता की कोई गुंजाइश नहीं थी। अपने लक्ष्य की प्राप्ति तक उन्होंने आराम नहीं किया। हनुमान जी के सेवा भाव पर भारत रत्न श्री सी राजगोपालाचारी जी ने भी रामायण की व्याख्या करते हुए लिखा है, जब हनुमान जी सीता माता से मिलकर वापस लौटते हैं, भगवान राम जी को माता के सकुशल होने की बात बताते हैं, तो राम जी कहते हैं, the deed done by Hanuman none else in the world could even conceive of attempting, crossing the sea, entering Lanka protected by Ravan and his formidable hosts, and accomplishing the task set him by his king, not only fully but beyond the fondest hopes of all. राजा जी ने कहा है कि हनुमान जी ने वो काम किया था जिसकी कोई उम्मीद तक नहीं कर रहा था। कठिनाइयों के जिस समंदर को हनुमान जी ने पार किया था वो कोई सोच भी नहीं सकता था। और इसलिए भाइयों बहनों, हम भी जब सबका साथ सबका विकास ये गाइडिंग प्रिंसिपल पर चल रहे हैं, चाहे गरीब से गरीब व्यक्ति के लिए जनधन योजना के जरिए गरीबों को बैंकिंग व्यवस्था से साथ जोड़ा जाए। आज गरीब के पास एक व्यवस्था कर करके हमने आगे बढ़ने का प्रयास किया था और इसलिए बीमा कराने का विकल्प है। किसानों को इसका लाभ मिला है। किसानों को सबसे कम प्रीमियम पर फसल बीमा योजना दी गई है। बेटियों को बचाने के लिए, उन्हें पढ़ाने के लिए अभियान चला रहे हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। गर्भवती महिलाओं को आर्थिक मदद के लिए देशव्यापी योजना बनाई गई है। पांच करोड़ परिवार जो लकड़ी का चूल्हा जला करके माताएं खाना पकाती थी और एक दिन में 400 सिगरेट का धुआं खाना पकाने से लकड़ी के चूल्हे से उन मां के शरीर में जाता था। उन माताओं को अच्छा स्वास्थ्य मिले, प्राथमिक सुविधा मिले। पांच करोड़ परिवारों में गैस सिलेंडर के कनेक्शन का बीड़ा उठाया और डेढ़ करोड़ दे चुके हैं। दलित, पीड़ित, शोषित, वंचित की सेवा, यही तो जनसेवा ही प्रभु सेवा का मंत्र देती है। हमारे देश के दलित नौजवानों को stand up India, startup India के जरिए एम्पावर किया जा रहा है। छोटे कारोबारियों को कम ब्याज पर कर्ज मिल सके इसलिए मुद्रा योजना चलाई गई है। गरीब से गरीब तभी, गरीब की गरीबी तब दूर होगी जब हम उस गरीब को एम्पावर करेंगे, जब हमारा गरीब सशक्त होगा। और मुझे विश्वास है कि एक बार गरीब सशक्त होगा तो स्वयं गरीबी को परास्त करके रहेगा और गरीबी से मुक्ति का वो आनंद लेगा और एक नई ताकत के साथ वो आगे बढ़ेगा। रामायण में जब भगवान राम और भरत के बीच शासन को लेकर के संवाद हो रहा था, तब भगवान राम ने भरत से कहा था, कच्चिद अर्थम विनिश्चित लघु मूलम महाउद्यम क्षिप्रम आरभ से कर्तम न दीर्घ यशी राघव। राम जी भरत को कहते हैं, हे भरत, ऐसी योजनाएं लागू करो जिनसे कम से कम व्यय में ज्यादा से ज्यादा लोगों का फायदा हो। राम जी ने भरत से यह भी कहा कि इन योजनाओं को लागू करने में बिल्कुल भी देरी न की जाए। इसी संवाद के समय राम जी आगे उनको कहते हैं, भरत को एक और बात बताए और सतर्क करते हैं। वो कहते हैं, आयः ते विपुलः कच्चित कच्चित अल्पतरो व्ययः अपात्रेषु न ते कच्चित कोशो गच्छति राघव। यानी भारत इस बात यानी भरत इस बात का ध्यान रखना कि आय ज्यादा हो और खर्च कम हो। वो इस बात की भी हिदायत देते हैं कि अपात्रों यानी कि अनडिजर्विंग को राजकोष का फायदा नहीं मिलना चाहिए। ये सुचिता का मंत्र राम जी ने दिया था। अपात्रों से सरकारी खजाने को बचाने का भी सरकार की कार्य संस्कृति का हिस्सा है। आपने देखा होगा, हम लोग आधार कार्ड से लिंक करके बैंक अकाउंट से सीधे आर्थिक सहायता ट्रांसफर करना, फर्जी राशन कार्ड वालों को हटाना, फर्जी गैस के कनेक्शन वालों को हटाना, फर्जी टीचरों को हटाना, दूसरों का अधिकार छीनने वालों को हटाना, ये सब इस सरकार ने मिशन मोड में लिया है। भाइयों बहनों, आज ही भारत माता सदन में पंचलौह से बनी मां भारती की प्रतिमा का अनावरण भी हो रहा है। मां भारती के इस प्रतीक का लोकार्पण सौभाग्य की बात है। जो भी व्यक्तिगण इस विशेष यज्ञ में जुटे थे, उन सभी का मैं इस पुण्य कार्य के लिए अभिवादन करता हूं, उनका अभिनंदन करता हूं। भाइयों बहनों, मैं विवेकानंद रॉक मेमोरियल के समीप बनी संत तिरुवल्लुवर की प्रतिमा को भी प्रणाम कर रहा हूं। तिरुवल्लुवर जो सूत्र वाक्य, जो मंत्र दे गए थे, वो आज भी उतने ही सटीक है, रिलेवेंट है। नौजवानों के लिए उनकी सीख थी, in sandy soil when deep you delve, you reach the springs below. The more you learn, the freer streams of wisdom flow. Thiruvalluvar ji कह करके गए हैं कि रेतीली धरती में जितना गहरा आप खोदते जाएंगे, एक दिन पानी तक जरूर पहुंचेंगे। ठीक वैसे ही जैसे आप जितना ज्यादा सीखते जाएंगे, एक दिन ज्ञान की बुद्धिमत्ता की गंगा तक आप अवश्य पहुंचेंगे। आज युवा दिवस पर मेरा देश के नौजवानों से आह्वान है, सीखने की इस प्रक्रिया को, लर्निंग की प्रोसेस को कभी मत रुकने दीजिए। अपने भीतर के विद्यार्थी को कभी मरने मत दीजिए। जितना भी आप सीखेंगे, जितनी आप अपनी स्पिरिचुअल पावर को डेवलप करेंगे, जितना आप अपनी स्किल्स को डेवलप करेंगे, उतना ही आपका भी विकास होगा और देश का भी विकास होगा। कुछ लोग स्पिरिचुअल पावर की जब बात आती है तो उसको समझ नहीं पाते हैं, उसको पंथ के दायरे में ही देखते हैं। लेकिन स्पिरिचुअल पावर ये पंथ से परा है, बंधनों से परा है। इसका सीधा संबंध मानवीय मूल्यों से है, दैविक शक्ति से है। हमारे पूर्व राष्ट्रपति और इसी तमिलनाडु की धरती के सपूत डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम कहा करते थे, spirituality to me is the way we relate to God and the divine. Staying connected with our spiritual life keeps us grounded and always be reminded of the value of life and important values such as honesty, loving our neighbors and many other important traits that will make the workplace a positive environment. मुझे खुशी है कि पिछले कई दशकों से Vivekananda Kendra इसी दिशा में प्रयास भी कर रहा है। आज Vivekananda Kendra की 200 से ज्यादा ब्रांच हैं। देश भर में 800 से ज्यादा जगहों पर केंद्र के प्रोजेक्ट चल रहे हैं। स्वास्थ्य, शिक्षा, ग्रामीण भारत और संस्कृति जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों में लगातार काम कर रहे हैं। पटना से लेकर के पोर्ट ब्लेयर तक, अरुणाचल प्रदेश से कार्बी आंगलांग से लेकर के कश्मीर के अनंतनाग तक, रामेश्वरम से लेकर के राजकोट तक उसकी उपस्थिति है। दूर दराज वाले इलाकों में लगभग अट्ठाईस हजार छात्रों को इस केंद्र के जरिए शिक्षा दी जा रही है। मैं विशेष तौर पर उत्तर पूर्व में, नॉर्थ ईस्ट में, उन राज्यों में Vivekananda Kendra के कार्यों की सराहना करना चाहूंगा। एकनाथ जी के रहते ही अरुणाचल प्रदेश में सात रेसिडेंशियल स्कूल खुले थे। आज उत्तर पूर्व में पचास से ज्यादा जगहों पर Vivekananda Kendra सामाजिक कार्यों से जुड़ा है। अनगिनत छात्र, ITI student, IIT students, doctors, professional स्वेच्छा से Vivekananda Kendra में सेवाव्रती के तौर पर काम करते हैं। इसके लिए उन्हें किसी प्रकार की सैलरी नहीं दी जाती, बल्कि यह सब सेवा भाव से किया जाता है। मैं मानता हूं कि निस्वार्थ भाव से समाज की सेवा के लिए ये सेवाव्रती हम सभी के लिए प्रेरणा है। सामान्य जीवन को जीते हुए समाज सेवा का आदर, आदर्श उदाहरण है। देश के युवाओं के लिए एक दिशा है, एक मार्ग है। Vivekananda Kendra से जुड़े लोग आज राष्ट्र निर्माण में अपना महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं और वो भी सेवा के माध्यम से दे रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि केंद्र आने वाली पीढ़ियों में इसी तरह नए विवेकानंद का निर्माण करता रहेगा। आज हर व्यक्ति जो राष्ट्र निर्माण में प्रोएक्टिव होकर के अपनी ड्यूटी निभा रहा है, वो विवेकानंद है। हर वो व्यक्ति जो दलित, पीड़ित, शोषित और वंचितों के विकास के लिए काम कर रहा है, वही विवेकानंद है। हर वो व्यक्ति जो अपने एनर्जी को, अपने आइडियाज को, अपने इनोवेशंस को समाज के हित के लिए लगा रहा है, वही तो विवेकानंद है। आप सभी जिस मिशन में जुटे हैं वो मानवता के लिए, हमारे समाज के लिए, हमारे देश के लिए एक बड़ी तपस्या की तरह है। आप ऐसे ही भाव से देश की सेवा करते रहें, यही कामना है। विवेकानंद जी के जन्म दिवस पर, युवा दिवस पर आप सभी को एक बार फिर बहुत बहुत शुभकामनाएं। बापू को मेरा जय श्री राम और वहां परमेश्वरन जी वगैरह सबको नमन नमन करते हुए मैं मेरी वाणी को विराम देता हूं। और मुझे विश्वास है, जैसा मुझे निमंत्रण दिया गया kanyakumari आने के लिए, मेरा अपना घर है ये, देखता हूं कब मौका मिलता है, दौड़ता रहता हूं, दौड़ते दौड़ते कभी एक आध बार बीच में मौका मिल जाएगा तो मैं जरूर वहां उस धरती को नमन करने के लिए आ जाऊंगा, आपके बीच कुछ समय बिताऊंगा। मुझे इस अवसर पर वहां रूबरू में नहीं आ पहुंचा, इसका खेद है, लेकिन फिर भी दूर से सही, यहां दिल्ली में ठंड है, वहां गर्मी है, इन दो के बीच हम नई ऊर्जा और उमंग के साथ आगे बढ़ेंगे। इसी एक विश्वास के साथ आप सबको इस पावन पर्व पर बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद।